अगर हम साउथ फिल्म स्टार की सबसे शांदार जोडी की बात करें तो सबके दिमाग में सबसे पहले नाम आएगा अनुशका शेटी और प्रभास का जिनकी बहतरीन बॉंडिंग ना केवल आन स्क्रीन है बलकि आफ स्क्रीन भी है और इसी बॉंडिंग के कारण जहां दोनो एक ही जैसी फिल्मों में काम करना पसंद करते हैं साथ ही वो एक दूसरे की फिल्में देखना भी पसंद करते हैं लेकिन अगर इन दोनों में से किसी ने भी एक दूसरे की सबसे ज्यादा फिल्में देखी हैं तो वो हैं प्रभास जिन्होंने अनुशका शेटी के करियर की सब भी फिल्में देखी हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि अनुषका शेटी की हर फिल्म देखने वाले प्रभास कभी भी उनकी चार फिल्में नहीं देखना चाहते प्रभास को उनकी चार फिल्में देखना बिलकुल पसंद नहीं है जिनके लिए उनके पास कई अलग-अलग कारण है तो आखिर कौन सी हैं वो फिल्में जो प्रभास देखना पसंद नहीं करते आज की इस वीडियो में हम आपको इनी सवालों के जवाब देने वाले हैं तो बने रहें हमारे साथ इस वीडियो के एंड तक इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है फिल्म नगावली का जो साल 2010 में आई अनुशका शेटी की डरावनी फिल्म थी इसमें अनुशका शेटी ने राजा के दर्बारी का किरदार निभाय था जिसे राजा मार देता है, जिसके बाद उसकी आत्मा उस महल में भटकती रहती है अनुशका ने इस भूमिका में अच्छा प्रदर्शन किया था और फिल्म हिट भी रही थी लेकिन इसके बावजूत प्रभास ने कभी भी इस फिल्म को नहीं देखा और इसे ना देखनी की कसम भी खाली इसका कारण यह है कि फिल्म में अनुषका को बहुत आपती जनक तरीके से मार दिया जाता है और प्रभास अनुषका का ये सीन नहीं देख सके और इसलिए इस फिल्म में लिंग भेदभाव बताया गया था इसलिए प्रभास ने खुद ही पहले इस फिल्म में काम करने से इंकार कर दिया था प्रभास ने अनुष्का को भी इस फिल्म में काम नहीं करने को कहा था लेकिन प्रभास के कहने के बाद भी अनुष्का ने इस फिल्म में क लेकिन प्रभास ने ये फिल्म कभी नहीं देखने की कसम खाली इसलिए उन्होंने अनुश्का की ये फिल्म भी आज तक नहीं देखी है प्रभास कभी भी अनुश्का शेटी की 2015 की फिल्म साइज जीरो नहीं देखना चाहते लेकिन आपको बता दें कि ये फिल्म बहुत अच्छी थी इसमें लोगों को अपने स्वास्थी के साथ खिलवार करने के साइड इफेक्ट्स बताए गए थे लेकिन फिल्म फ्लॉप सावित हुई थी फिल्म फ्लॉप होने के कारण ही प्रभास अनुष्का को इस फिल्म में नहीं देखना चाहते अनुष्का शेटी के करियर की ब्लॉग बस्टर फिल्म भागमती भी प्रभास नहीं देखना चाहते फिल्म में वो एक IPS अधिकारी की भूमिका में दिखाई दी थी जिसके शरीर में भागमती की आत्मा प्रवेश कर जाती है और उन्होंने इस किरदार को बखु भी निभाय था लेकिन फिर भी प्रभास कभी भी इस फिल्म को नहीं देखना चाहते इसके पीछे का कारण ये है कि फिल्म में उनका लुक भविश्य में बहुत ही डर्रावना हो जाता है क्योंकि एक प्रेतात्मा उनके शरीर में प्रवेश कर लेती है और वो ऐसी चीज़ों को देखते हुए बहुत डरते हैं ऐसा लगता है कि यही कारण है कि वो किसी अन्या आत्मा को अनुश्का के शरीर में प्रवेश करते हुए नहीं देखना चाहते और इस वजह से उन्होंने आज तक अनुश्का की ब्लॉक बस्टर फिल्म भाग मती भी नहीं देखी है दोस्तों आपको अनुश्का की कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद है आप अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही बॉलिवड से लेकर टॉलिवड इंडस्टरी तक की तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें